उस पर हम लोग चाहते थे कि यूनियन क्लॉज वाइज चर्चा करें, जिससे कि उसमें से रास्ता निकालने में आगे बढ़ सकें। इसी पर बात चलती रही, थोड़ा बहुत बात एम एस पी पर भी हुई, लेकिन आज हम कोई निर्णय तक नहीं पहुंच सके और इसलिए यूनियन और सरकार दोनों ने मिलकर तय किया कि आठ तारीख को पुनः दो बजे बैठेंगे और इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। चर्चा में स्वाभाविक रूप से माहौल अच्छा था, लेकिन एक्ट रिपील पर अड़े रहने के कारण कोई रास्ता बन नहीं पाया। लेकिन मुझे आशा है कि जिस प्रकार की बातचीत आज हुई है, उस हिसाब से अगली बैठक में सार्थक चर्चा होगी और संभवतः हम लोग समाधान तक पहुंच पाएंगे।
सर, किसान लोग बोल रहे हैं कि हम अब सरकार के ऊपर भरोसा नहीं करते, सरकार हमें मतलब कहती बात करती
देखिए, अगर अगर सरकार पर भरोसा नहीं होता तो आठ तारीख की बैठक क्यों तय होती? सरकार और यूनियन दोनों की रजामंदी के कारण ही आठ तारीख की बैठक तय हुई है। इसका मतलब किसानों का भरोसा सरकार पर है और सरकार के मन में किसानों के प्रति सम्मान और संवेदना है।
सर, बैठक से बाहर आने के बाद कुछ किसानों ने कहा है कि
सर, किसान कितना आपसे कमिटेड है आपसे एक डिसीजन लेने के लिए, आपसे एक नेगोशिएशन में पार्टिसिपेट करने के लिए?
क्या
किसान कितना कमिटेड है आपसे फाइनल डिसीजन लेने के लिए?
नहीं, मैं समझता हूं चर्चा जिस हिसाब से चल रही है आ, उसके आधार पर मैं ये कह सकता हूं कि कुल मिला के किसानों की मान्यता ये है कि सरकार इसका रास्ता ढूंढे और हम सब लोगों को आंदोलन समाप्त करने का अवसर दे।
सर, लगभग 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 आज ही आज ही फाइनल डिसीजन लेने की बात थी सर। चार तारीख को हम हम भी ये चीज सोच रहे थे और किसान भी इसी मूड से गए भी थे अंदर, लेकिन फिर आठ तारीख की डेट मिल गई। इसकी क्या गारंटी है कि आठ तारीख के बाद फिर चौदह तारीख की डेट ना मिले, अगली डेट ना मिले?
देखिए, आप कुछ भी सोचने के लिए स्वतंत्र हो, लेकिन मैं कुछ भी सोचने के लिए स्वतंत्र नहीं हूं। इसलिए जब जब इस प्रकार के विषय होते हैं तो निश्चित रूप से चर्चा के कई दौर करना पड़ते हैं। समस्या के कानूनी पहलुओं को भी ध्यान में रखना पड़ता है, पूरे देश को भी ध्यान में रखना पड़ता है। देश में करोड़ों किसान हैं, उनकी अपनी भावनाएं हैं, उनके कानून के लाभ और हानि और हित उससे जुड़े हुए हैं। तो सरकार तो देश भर के किसानों के प्रति प्रतिबद्ध है ना। तो सरकार को सरकार को जब कोई निर्णय करना है तो निश्चित रूप से सारे देश को ध्यान में रखकर ही निर्णय करेगी सरकार।
सर, बात लेकिन वहीं के वहीं है सर, बात आज पिछली मीटिंग के बाद वहीं के वहीं सर, बात वहीं के वहीं है सर।
कहा है कि आपने किसानों से कहा है कि आठ तारीख को जो बैठक होगी उसमें कानून वापस कैसे लिया जाए, इस पर क्या ऐसा जो किसान कह रहे हैं वो ऐसा सही है?
नहीं। देखिए, दरअसल क्या है, जब चर्चा होती है, विषय दो ही है मुख्य रूप से, कानून और एम एस पी। तो चर्चा मैं बीच बीच में चर्चा आगे बढ़ती है, फिर पीछे जाती है, फिर आगे बढ़ती है, फिर पीछे जाती है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हमने कुछ इस प्रकार से कहा हो, लेकिन कुल मिला के चर्चा ठीक वातावरण में हुई और दोनों तरफ से उत्सुकता है कि जल्दी से जल्दी इसका समाधान निकले।
सर, किसान कह रहे हैं, किसान कह रहे हैं कि लोग बात नहीं माने सरकार जो है, जब बातचीत में शुरू में ही मंत्री ने एक तरह से साफ कर दिया कि किसान बिल जो है, कानून जो है वो वापस नहीं होंगे, तो फिर बातचीत का क्या मतलब, सिर्फ तारीख पे तारीख दे रही है सरकार।
देखिए, दरअसल क्या है कि सरकार ने कानून बनाया है और सरकार ने कानून बनाया है तो किसान के समग्र हित को ध्यान में रखकर ही कानून बनाया है। लेकिन किसान के प्रति भारत सरकार, नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व पूरी तरह संवेदनशील है। जब किसान आंदोलन पर हैं और सरकार किसान यूनियन के साथ चर्चा कर रही है तो हमारी अपेक्षा है कि यूनियन की तरफ से वो विषय आए जिस विषय में किसान को कोई परेशानी होने वाली है, तो सरकार खुले मन से उस पर विचार करने को तैयार है।
सर, चालीस दिन हो गए हैं, चालीस दिन हो गए हैं, सात मीटिंग हो गई है, अभी तक कुछ रेजोल्यूशन निकल करके नहीं आया। तो क्या स्ट्रैटेजी गवर्नमेंट की गलत है या फार्मर्स रिलक्टेंट है कि वो बैक डाउन नहीं करेंगे?
अभी अभी आठ तारीख को दो बजे बैठक होगी, उसमें चर्चा आगे बढ़ेगी।
अगर आप बता पाए।
सर, एक इम्पोर्टेंट सवाल ये है, सर एक इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि are farmers changing the goal post?
एक ऑब्जर्वेशन ये था कि सरकार इस पर विचार करे कि एक कमेटी का गठन हो और तब तक इस लॉज को होल्ड पे रखा जाए। क्या इस बारे में सरकार ने कुछ सोचा है? क्या इस बारे में भी कोई सजेशन आया?
मैं समझता हूं न्यायालय के विषय में कोई टिप्पणी करना इस समय उपयुक्त नहीं।
सर, अभी तक अभी तक कोई रास्ता नहीं निकला, इतनी मीटिंग हो गई लेकिन अभी तक
तुम लोग आराम से पूछो ना, चिल्ला क्यों रहे हो?
सर, अभी तक इतनी मीटिंग हो गई। सर, सर, मेरा एक सवाल है।
Negotiation is getting delayed and extended. Are farmers changing the goalpost? That is the reason why the negotiation is getting delayed and extended.
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। किसान यूनियन लगातार चर्चा कर रही है और जब हम तारीख तय करते हैं तो किसान यूनियन की रजामंदी से ही तारीख तय करते हैं। हम अपनी तरफ से तारीख नहीं देते।
सर, तारीख तो बहुत सारी तय हुई, लेकिन सारी तारीख तय होने के बाद किसान बाहर आके कहते हैं कि बात वहीं के वहीं अटकी है और जब तक बिल वापस नहीं होगा तब तक हम पीछे नहीं हटेंगे। तो अगर ये बिल वापसी पे ही अगर ये अड़े रहे तो फिर सरकार का रुख क्या होगा?
मुझे लगता है जल्दी समाधान होगा।
सर,
सरकार।
दो कदम पीछे किया है, क्या आपको लगता है कि कुछ रास्ता निकालने के लिए किसानों को भी दो कदम पीछे आना चाहिए?
एम एस पी पर आज बात हुई तो क्या बात हुई, आपने क्या ऑफर किया किसानों को?
आपको लगता है कि सरकार को?
नहीं नहीं स्वाभाविक स्वाभाविक रूप से रास्ता निकलने के लिए तो तालियां दोनों हाथ से ही बजती हैं ना।
सर, एम एस पी पे आपने क्या ऑफर किया आज किसानों को, क्या बातचीत हुई थी जो आप बता रहे हैं थोड़ी देर चर्चा एम एस पी पे हुई?
देखिए, जब जब चर्चा सिरे नहीं चढ़ती है तब तक कोई भी निर्णय नहीं होता, और निर्णय नहीं होता तब तक आपको बताया नहीं जा सकता।
तोमर साहब, एक आप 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 कई किसान संगठनों से बातचीत कर रहे हैं जो बिल के सम, कानून के समर्थन में है, लगातार हम लोग देख रहे हैं। क्या फिर से आप उनके साथ कोई एक साथ बैठकर कोई बातचीत करेंगे क्या इन किसानों से बातचीत करने के पहले या फिर उसके बाद उनसे भी बातचीत करने की कोशिश?
नहीं, स्वाभाविक रूप से हम देश भर के किसान संगठन जो अप्रोच करते हैं सरकार को, हम उनसे भी मिलते हैं, क्योंकि भारत सरकार तो सभी किसानों के लिए प्रतिबद्ध है, इसलिए हर किसान को भी मिलते हैं, किसान यूनियन को मिलते हैं, संगठन को मिलते हैं, और निश्चित रूप से देश भर का जो मानस बनेगा उसके हिसाब से निर्णय की दिशा आगे बढ़ेगी। ठीक है, thank you, धन्यवाद।